बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट वर्ल्ड की कुछ लेटेस्ट खबरें। वाचिंग IBC24, मजा लीजिए बॉलीवुड TOP 10 का।
ऋतिक रोशन और टाइगर श्रॉफ की फिल्म वॉर का ट्रेलर रिलीज हो गया है। ये सोशल मीडिया पर तहलका मचा रहा है। ट्रेलर देखकर फैंस क्रेजी हो गए हैं। दुनिया भर में सोशल मीडिया पर ये ट्रेलर नंबर 1 पर ट्रेंड कर रहा है। वहीं फिल्म क्रिटिक्स ने भी ट्रेलर को शानदार और एक्शन से भरपूर बताया है। बता दें कि ये फिल्म 2 अक्टूबर को रिलीज होने वाली है। सलमान खान और आलिया भट्ट की फिल्म इंशाअल्लाह की रिलीज डेट टल गई है। अब नई खबर सामने आई है कि अक्षय कुमार की फिल्म लक्ष्मी बम अब ईद 2020 को रिलीज होगी, जबकि पहले ये फिल्म 5 जून 2020 को रिलीज होने वाली थी। लेकिन इंशाअल्लाह की रिलीज डेट का खुलासा भी बाद में किया जाएगा। रेनू मंडल स्टेशन पर लता मंगेशकर का गाना एक प्यार का नगमा है गा रही थी और रातों रात उनका वीडियो वायरल हुआ और वो स्टार बन गई। हिमेश रेशमिया ने उन्हें अपनी फिल्म में गाने का मौका दिया और अब खबर है कि सलमान खान ने उन्हें 55 लाख का घर गिफ्ट किया है। हालांकि इन खबरों की सच्चाई का अभी किसी को पता नहीं चला है। पाकिस्तान कभी अपनी हरकतों से बाज नहीं आता। खबर है कि पाकिस्तानी लेखक खालिद उल रहमान करम ने विंग कमांडर अभिनंदन वर्धमान पर एक कॉमेडी फिल्म बनाने का ऐलान किया है और इसका ऐलान उन्होंने Twitter पर किया है। इस फिल्म का नाम होगा अभिनंदन कम ऑन। एक पाकिस्तानी वेबसाइट के मुताबिक भारत में बालाकोट एयर स्ट्राइक पर फिल्म बनाने का ऐलान किया गया है। कश्मीर को लेकर आ रही खबरें अक्सर काफी वायरल हो जाती हैं। अब खबर है कि कश्मीर की आखिरी हिंदू रानी के ऊपर बायोपिक बनने जा रही है और इस रानी का नाम था कोटा रानी। ये रानी जितनी वीर थी उतनी ही ज्यादा खूबसूरत थी, जिसकी पूरी वीर गाथा फिल्म के जरिए लोगों के सामने पेश करने की तैयारियां चल रही हैं। जल्द ही फिल्म को लेकर नया खुलासा भी किया जाएगा। सुशांत सिंह राजपूत अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर खबरों में बने रहते हैं। कहा जा रहा है कि रिया चक्रवर्ती के साथ अपने रिलेशनशिप को लेकर वो अगले लेवल पर जाना चाहते हैं। खबरों के मुताबिक सुशांत रिया को लेकर काफी सीरियस है और वो जल्द ही जल्द शादी करना चाहते हैं। लेकिन जब सुशांत से इन खबरों के बारे में पूछा गया तो उन्होंने इसे महज अफवाह करार दिया। उन्होंने कहा कि हम सिर्फ अच्छे दोस्त हैं। हाल ही में खबर आई थी कि संजय दत्त सितंबर में राजनीति में उतर सकते हैं, लेकिन अब खुद संजय दत्त ने इन तमाम खबरों का खंडन कर दिया है। उन्होंने कहा है कि वो किसी भी पार्टी का हिस्सा नहीं है और न ही किसी पार्टी का हिस्सा बनने वाले हैं। उनके बारे में जो भी खबरें आ रही हैं वो महज अफवाह हैं। अगर ऐसा कुछ होगा तो वो खुद इसके बारे में मीडिया और फैंस को बताएंगे। सबको पता है कि हार्दिक पांड्या अब तक कई बॉलीवुड एक्ट्रेस का दिल चुरा चुके हैं। अब खबर है कि हार्दिक को उनका नया प्यार मिल गया है। हार्दिक का नया प्यार एक और बॉलीवुड हसीना है। रिपोर्ट्स के मुताबिक हार्दिक पांड्या इन दिनों नताशा को डेट कर रहे हैं। नताशा नच बलिए में अपने एक्स बॉयफ्रेंड के साथ परफॉर्मेंस कर रही हैं।
सुपरस्टार प्रभास और श्रद्धा कपूर इस साल की मोस्ट अवेटेड फिल्म साहो बहुत जल्दी सिनेमा घर में दस्तक देने वाली है। साहो के प्रमोशन के लिए प्रभास और श्रद्धा कपूर काफी भागदौड़ कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक प्रभास फिल्म के प्रमोशनल इवेंट के लिए 24 घंटे में 3 शहरों में घूमेंगे और फिल्म का प्रमोशन करेंगे। ये फिल्म इसी शुक्रवार को रिलीज हो रही है। गली बॉय में नजर आए सिद्धांत चतुर्वेदी अब इस साल फिल्मी पर्दे पर नजर नहीं आएंगे। इस साल उन्होंने एक फिल्म साइन की थी लेकिन उसे बीच में ही छोड़ दिया है। खबरें हैं कि सिद्धांत को फिल्म की कहानी पसंद नहीं आई है, इसलिए उन्होंने फिल्म करने से इनकार कर दिया है। बताया जा रहा है कि वो काफी सोच समझकर फिल्म में साइन कर रहे हैं ताकि उन्हें कोई नुकसान न हो।